कि आज जिस समय हमारे युवाओं को मैं देखता हूं, एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हमारी युवा शक्ति ला रही है। ये Y for D is youth for development. और ये जो युवा हमारा है, आज जिस प्रकार से वो इनोवेट कर रहा है, आज हम लोग देखते हैं कि स्टार्टअप की जो इकोसिस्टम है, इसमें भले ही स्टार्टअप्स ये इंक्यूबेट मुंबई, पुणे जैसे बड़े शहरों में होते होंगे, पर इसमें 60% लोग ये टीयर 2, टीयर 3 सिटीज से आते हैं या गांवों से आते हैं और अपने इनोवेशन के आधार पर एक नई इकोसिस्टम वो तैयार करते हैं और जिसके कारण लोगों के जीवन में भी एक बदलाव होता है और एम्प्लॉयमेंट मांगने की जगह एम्प्लॉयमेंट क्रिएटर्स के रूप में ये युवा इस स्टार्टअप इकोसिस्टम में काम करते हुए हमको दिखते हैं। और आज महाराष्ट्र तो स्टार्टअप कैपिटल है, क्योंकि देश में सबसे ज्यादा रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स ये महाराष्ट्र में है। देश में सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न्स ये महाराष्ट्र में है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब इस युवा शक्ति की उड़ान को मैं देखता हूं तो मुझे विश्वास होता है कि जो सपना हमारा है महाराष्ट्र को ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी करने का या देश को 5 ट्रिलियन इकोनॉमी करने का, वो हम निश्चित रूप से सफल कर पाएंगे। लेकिन ये सारी चीजें जब हम लोग एक पर्सपेक्टिव में देखते हैं, आज दुनिया में चर्चा चल रही है कि एक समय था पिछले 30 सालों तक चाइना ने फैक्ट्री ऑफ वर्ल्ड का काम किया, चाहे वो यूएसए हो, चाहे वो जापान हो, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज हो, सभी का इन्वेस्टमेंट चाइना में बढ़ा और दुनिया के लिए करीब 30 to 40% of world's manufacturing ये चाइना में तैयार हुआ। और एक प्रकार से दुनिया को चाइना ने अपने सप्लाई चेन में इस प्रकार से जकड़ा कि कोविड के समय जब ये सप्लाई चेन डिसरप्ट हुई और जिस समय हम सभी लोग जानते हैं कि कोविड का वायरस तैयार कहां हुआ, वुहान वायरस है, और उसके बाद दुनिया के बिजनेसेस को यह ध्यान में आया कि अब केवल चाइना के सप्लाई चेन के भरोसे हम नहीं रह सकते और हम लोगों को डाइवर्सिफाई करना होगा। और उसके बाद इस विचार को लेकर चाइना प्लस वन इस पॉलिसी को लेकर लोग बाहर निकले और इनिशियल एक्सोडस जो था वो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में गया और कुछ अदर कॉन्टिनेंट्स में भी वो गया, लेकिन major South East Asian countries में गया। लेकिन एक बात याद रखिए कि जब समुद्र से पानी निकलता है तो उसको तालाब अपने में समाहित नहीं कर सकता। और आज परिस्थिति यह है, इन सारी कंट्रीज में ह्यूमन रिसोर्स का शॉर्टेज हुआ है, एनर्जी का शॉर्टेज हो रहा है और अलग-अलग प्रकार के सोशल प्रॉब्लम्स खड़े हुए, क्योंकि इतने बड़े पैमाने पर इस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को या ये सारे टेक्नोलॉजी बिजनेसेस को अकोमोडेट करने की ताकत ही उनकी नहीं है। और अब दुनिया को ये लगता है कि ये सारा एक्सोडस अकोमोडेट कौन कर सकता है, तो ये केवल भारत कर सकता है, ऐसा सबका मानना है। और इसलिए बड़े पैमाने पर दुनिया के सारे मैन्युफैक्चरिंग हो, टेक्नोलॉजी बिजनेस हो, इंडस्ट्री 4.0 हो, ये सारे आज भारत में आ रहे हैं, आना चाहते हैं। और मैं दुनिया में कई देशों में गया तो एक रिन्यूड इस प्रकार का लोगों का सेंस मुझे दिखाई पड़ता है कि हमको भारत जाना है। और एक कॉन्फिडेंस भी दिखता है, क्योंकि भारत एक टैक्स कंप्लायंट सोसाइटी के रूप में उनको दिखाई पड़ती है, भारत एक लॉ अबाइडिंग सोसाइटी के रूप में दिखाई पड़ती है, भारत एक जहां पर हम बिजनेस करेंगे तो हमारे बिजनेस को कोई आंच नहीं आएगी, क्योंकि यहां डेमोक्रेसी है, इस प्रकार की भावना लोगों में दिखती है। तो मुझे लगता है कि ये मूवमेंट है भारत का जो आज हम लोगों ने अचीव किया है।